ICC T20 World Cup में भारत और पाकिस्तान के बीच कल यानी 24 अक्टूबर को होने वाले मैच पर भारत समेत दुनिया भर के क्रिकेट फैंस की निगाहें टिकी हुई है। इस मैच में भले ही पाकिस्तानी टीम को जीत का दावेदार माना जा रहा है, लेकिन क्रिकेट विशेषज्ञ मान रहे हैं कि टीम इंडिया के पास चार ऐसे धुरंधर बल्लेबाज हैं जो पाकिस्तानी गेंदबाजों के परखच्चे उड़ाने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। जी हां, आपको बता दें कि इन चारों भारतीय बल्लेबाजों की तूफानी बल्लेबाजी की वजह से पाकिस्तानी टीम के सभी गेंदबाज थर-थर कांप रहे हैं। यहां तक कि पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के कप्तान बाबर आजम भारत के खिलाफ मैच में उतरने से पहले ही अपनी टीम की हार मान चुके हैं। खास तौर पर क्रिकेट फैंस की निगाहें टिकी रहेगी दिग्गज सलामी बल्लेबाज हिटमैन रोहित शर्मा और लोकेश राहुल पर। बात जब पाकिस्तान के खिलाफ मैच की हो तो रोहित और राहुल का अंदाज देखते ही बनता है। मौजूदा समय में हिटमैन रोहित शर्मा और लोकेश राहुल को दुनिया का सबसे बेहतरीन बल्लेबाज कहा जाए तो गलत नहीं होगा। पहले भी आईसीसी वर्ल्ड कप में रोहित और राहुल पाकिस्तानी गेंदबाजों को सबक सिखा चुके हैं। क्रिकेट के जानकार मान रहे हैं कि पाकिस्तान के खिलाफ होने वाले इस मैच में रोहित और राहुल मात्र 30 से 40 गेंद पर शतक लगाने का कारनामा कर सकते हैं। हिटमैन रोहित शर्मा के फैंस की माने तो यह भी दावा किया जा रहा है कि पाकिस्तान के खिलाफ एक ओवर में छह छक्के लगाने का विश्व रिकॉर्ड भी बना सकते हैं। इसके अलावा विकेटकीपर बल्लेबाज ईशान किशन और सूर्य कुमार यादव जैसे युवा बल्लेबाजों को पाकिस्तानी टीम भले ही हल्के में ले रही है, लेकिन किशन और यादव मैदान पर टिक गए तो पाकिस्तानी गेंदबाजों को सबक सिखा सकते हैं। दिग्गज ऑलराउंडर बल्लेबाज हार्दिक पंड्या और रविंद्र जडेजा भी जबरदस्त फॉर्म में चल रहे हैं। इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया जैसी मजबूत टीमों के खिलाफ हार्दिक पंड्या ने जिस अंदाज में बल्लेबाजी की है, उसे देखकर पाकिस्तान के कई पूर्व क्रिकेटर भी मान रहे हैं कि हार्दिक पंड्या जैसे धुरंधर बल्लेबाज के सामने पाकिस्तानी गेंदबाजों के लिए गेंदबाजी करना आसान नहीं होगा।